शातरो आज हम इस वीडियो के माध्यम से प्यक्टरण देखने वाले हैं, उसका नाम है संग्यां तो देखें हमारे आसपास बहुत से ऐसे चीजे होती है जिनको हम पैचानते हैं आपको भी पैचानते हैं, क्यों पैचनते हैं? को हमें पहिचानते हैं क्यों पहिचानते हैं हमें जो नाम दिया है उसके कारण हम पहिचानते हैं देखो यहां पर यह चीज है मेरे हाथ में वो क्या है पेल है अरब रहें यह क्या है जिसको हम फलक पर लिखते हैं क्या है यह तो यह है खड़ी इसको खड़ी कहते हैं इसको अलग अलग नाम दिये हैं इन नामन के वज़े से हम अंचीजों को बहएचान सकते हैं। हम बहुत से चीज़े हैं, स्थान है, वस्तु के नाम है, प्राणियों के नाम है, मनुशो के नाम है, और अलग-अलग नामों के कारण हम अलग-अलग चीज़ों को पहचानते हैं, तो देखिए नामों को ही संग्या कहा जाता है इस संग्या की परिवाशे यहाँ पर दी हैं तो देखते हैं क्या है संग्या किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, अथ्वा, मन के भाव को संग्या करते हैं किसको संग्या कहते हैं किसी व्यक्ति वस्तु स्थान अत्वा मन के भाव इनको संध्या करते हैं यहाँ पर अनुचित दिया है इस अनुचित के द्वारा हम इसे और स्पष्ट करते हैं देखी यहाँ पर अनुचित पड़ता हूं हरिश रेल गाड़ी से आगरा गया वहाँ उसने ताज हुदन देखा और उसकी सुन्दरता देखकर हैरा रह गया तो यहाँ पर कुछ शब्दा इसे हैं जो संध्या शब्दे ने इतको हमें पहिचानना है देखी वो शब्द क्या हुदन पहले हरिश क्या है ? एक रड़की का नाम दग रहा है ??? तो फटती का दूर्प यहाँ हरेक गाड़ी यहाँ लगता है कोई वस्त है तो इसलिए आघरा के लिए만 हमें एक खांकित किया ..., इपर देखिए आगरा, आगरा से पता चलता है किषोहर का नाम है मत्तविक स्थान का बोद करा रहा है यह नाम इसलिए आगरा के पूचा में रिखांकित किया तो इस वाक्या में हमें इन संग्याय मिली एक हरिश, रेजगाडी और आगरा यहां आप दुसरे वाक्ते में देखिए वहां उसने ताज महल देखा ताज महल पता है नाप दिखता है यहां अपने आपकों के सामने तो यहां पर ताज महल देखिए होने के कारण उस ताज महल को हम पैचानते हैं उसका नाम देने से हमारे आपकों के सामने वह आपकों की तयार हो जाती है और उसकी सुन्दरता देखकर हैरान रह गया देखो ताज महल देखा और तो यहाँ पर उसकी क्या देखिया उसने? सुंधर्ता बाज मनत्य देखिया तो यहाँ पर एक भाव है तो यहाँ पर तरचाया है ताट पहल यह वबस्तु का लाम है तो देखिए सुन्दर्ता यह मन का भाव है तो यहाँ पर हमें जो संज्याई मिलती हैं इससे अलग-अलग संज्याई होने के कारण इसके तीन भेद किये जाते हैं इस संज्या के तीन मुक्षभेद हैं एक है व्यक्ति वाचर, दुसरा है जाति वाचर और तिसरा है भाव वाचर ऐसे तीन भेद किये जाते हैं और अंग्रिजी व्याकरण के प्रभाव के कारण इसके और दो भेद किये जाते हैं वो है द्रव्य वाचर और दुसरा है समुह वाचर जिनका समावेश जातिवाचक संग्या में किया जाता है तो हम इनके मुख्य तीन भेदों के बारे में अभी देखेंगे वो भेद है वेटिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है भाववाचक इन तीन भेदों के बारे में अभी हम जानकारी लेंगे देखो संग्या के यह तीन बेद है लेटि वाचक जाति वाचक और आव अचक आत गव है क्या जक्य दो जो भेद है व donne जाति법 जाति वाचक वाचक में संग्या किए जातिवाचक क्या ify जैते हैं वी जाति इनसे संग्यां वेकति बाचक संज्या में देखिये यहाँ पर मात्रा एक किक से देखिये नाम अच्छे तरह से लिखो न्टबुक में आपके वेकति बाचक संज्या इसमें उसकी परिवाशन देखि synt इस शब्द से किसी विषश व्यक्ति वस्तु या स्थान का बोध हो उसे वेक्तिवाचिक संग्या कहते हैं किसी विशेश व्यक्ति वस्तू स्थान इनके बारे में जो शब्द गोद करा रहा है उसको ही वेक्तिवाचिक संग्या कहा जाता है तो यहाँ पर देखिए पहला यह उदार है इसको ही वेक्तिवाचिक संग्या कहा जाएता है अमारे नाम भी वेक्तिवाच्य संज्या में आते हैं राधा कहाने धीक रही है तो यहाँ पर एक लड़की का नाम है राधा तो राधा यह वेक्तिवाच्य संज्या का उदाहरत है देखो यहाँ पर तीसरा उदाहरत दिया है महाराष्ट एक बड़ा राच्य है कि महाराष्ट्र ही हमारी सामने आता है किसना नहीं तो इसलिए महाराष्ट्र एक बड़ा राज्य है यह महाराष्ट्र व्यक्थिवाट्चा सध्या का उधारन है तो एक विशेश व्यक्ति का स्थान हो सकता है, किसी विशेश स्थान के बारे में जानकरिती गई हो, या फिर किसी विशेश वस्तु, विशेश व्यक्ति, या फिर किसी विशेश स्थान के बारे में जो जानकरिते देनी वारे शब्द हो, उसे विशेश संग्या कहा जाता है इसके पहाँने आपने विक्ति वातन संड्या में दीखा कि किसी विशिश विक्ती मतलब एक ही विक्ती के यहां पर बोध हो रहा है, उसको जाती बच्चिक संग्या कहा जाता है, तो यहां पर देखिए, उधारत के द्वारा हम और समझाते हैं, मैदान में कुछ लड़के बात कर रहे हैं, मैदान तो बहुत सारे होते, आपकी यहां पर कोई मैदान होगा, अमारे विद्यादय में तो ऐसे बड़े बड़े जगों को मैदान कहा जाता है, तो मैदान एक जाती बच्चिक संग्या का उधारन है, क्योंकि मैदान तो बहुत सारे होते हैं, इस मैदान को अगर कोई नाम दिया गया, तो उन मैदान जैसे की गोलिवार मैदान, आपको जड़ से पता चला कि गो इसलिए मैदान यहां जाती बाद चक्का उधारण है, यहां पर मैदान में कुछ लड़के, तो किसी एक लड़के का नाम लिया है क्या? नहीं, पूरी संपुर्ण जाती का यहां पर बोध हो रहा है, इसलिए लड़के यह शब्द भी जाती बाद चक्का उधारण है, यहां और देकिए हमने मौशुनी फल कम चाहिए चाहिए यहां पर क्रिकित अध्यक्यर के ό medo करें सब्सक्राइप ज्нитьक क्षाशेत कर दो सारे को सबस्गत आपर और चिकों, ऐसे बहुत सारे जो शत्त है, फल हैं सभी को च्रुणा जाता है, फल उस संपुन जाती को यह फल यह शत्त है, इसलिए फल जाती बाटए संध्या का उधारन हो मेरा खर विद्याल्य से दूर्फबjem ही, यहाँ पर खर और विद्यालह है ऐसे यहां यहां पर रोटरी विद्यालै करो आगा यहां पर रोटरी विद्यालै का थे विद्यालै की माता है जुद सारे होते हैं देखो और अपने नोड बूब में लिखो, इसके फहरे जो व्यक्तिवाचक संगिया की बरिवाशा है, वह भी अपनी णोड़बूक में लिखो संग्या का तिसरा वेध है भाववाचक संग्या इसमें देखिए जिन संग्या शर्दों से किसी व्यक्ति, स्थान, अध्वावस्तों के गूर, दोश, दशा या अवस्था आधिका बोध होता है उन्हें भाववाचक संग्या कहते हैं तो यहाँ पर तीन वाक्य दिये हैं, तीन वाक्यों से हम पता गरते हैं कि भाववाचक संग्या किसे कहते हैं खुल की सुगन बहुत अच्ची है खुल को क्या है सुगन है इसका इसकी की सुगन यह शब्द यहाँ पर मन का भाव है खुश इसा है खुश हूँ तो यहाँ पर आज में बहुत खुश हूँ, खुश यह भावाचिक संध्या का उदारन है यहाँ पर देखिए बच्चे बच्चपन में बहुत शरार्ती होते हैं बच्चे बच्चपन में बच्चपन यह उनकी क्या है? अवस्था है इसलिए बच्चपन यहाँ भावाचिक संध्या का उदारन है और यहाँ पर शरार्ती, बहुत शरार्ती होते हैं उनका गूर्ण शरार्ती है उनका गूर्ण यहाँ पर दर्शाया है तो किसी व्यक्ति, किसी स्थान और वस्तु, किकूर, दोश, दर्शा या अवस्था इनको दर्शाने वाले जो शब्द रहते हैं उनको ही भावचर संग्या कहा जाता है यहाँ पर जो भावचर संग्या की परिवाशा है वो आपने नुटू में लिख कर लो और यह उधारण दिये हैं, हार एक के तिन तिन उधारण में दिये हैं वेक्ति वाचर के तिन जाते वाचर के तिन और भावचर संग्या के तिन उधारण में सब अपनी नुटू में लिख हो तो यहाँ पर हमारा सग्या यह व्याकरन का जो भाक्ता हो पूरा हो चुका है